देश भर में अपने सर्वश्रेश्ट उत्पादों से पहचान बनाने वाला नोवो को देश में अपने सामाजित उत्तरदाईदों को भी पहतुरीन तरीके से निभाते चले आ रहा है जहां एक और नोवो को अपने कारकशित्र में बुलंदियों पर है वहीं दूसरी और उतनी ही कर्मबद्दता से अपने कर्मचारियों के सम्मान वर सुरक्षा, सानिय संस्कृती का सम्मान, पर्यावरन की सुरक्षा, प्राकरतिक संसाधनों और उज़ा का संग्रक्षन का भी बीड़ा बहु भी उठाए हो रहे हैं, वदमान समय में इनके भारत में साथ सिमिंट प्लांट हैं और साथ तयार मिश्रित कॉंक्रीट प्लांट हैं, नोवो को पूर्वी, मध्य और उत्तरी भारत में प्रमुक सिमिंट उतपादकों में से एक हैं, यहां दुरागार्ड क के निर्मान और बिक्री की जाती है हम यह प्रयास करते हैं कि जो हमारा स्टेक होल्डर है जो हमारे नजदीक बसे हुए गाउं है जो हम पर किसी तरह से आश्रित हैं हम उनके लिए ऐसा प्रयास करें कि उनकी जो आजीवी का है वो सुनिश्चित हो पाए नोवको की सावाजीक जिम्मिदारियों का कारिक्रम पाँच स्थम्बों के अंतरगत आता है स्वस्थ भारत, शिक्षित भारत, सक्षम भारत, संचित भारत, สुरक्षित भारत इन सब कारिक्रमों द्वारा आरसमेटा, सोनाडी, चितारगर, भिवानी, जोजोबेरा और मेजिया सिमेंट प्लांट के पास्थित, सौ से भी अधिक गाउं में तकरीबन 90,000 से ज्यादा ग्रामिनों को लाप्रदान किया गया है नोगों को का सबना है कि भारत को स्वस्थ बनाना है, रामीन बंचों के उप्राथमिक स्वास्थ का भी ध्यान रगता है और सुरक्षित पेजल भी प्रदान करता है गाउं में विध्यालेओं में शौचाले बनवाए गए है सोना टीमेक रामीन बालिकाओं के लिए हेल्थ ग्रुप्स बनाए गए है जहां उन्हें सैनेटरी नाकिन्स दिये जाते हैं ताकि उन्हें कम से कम बीमारिया हो और ज्यादा से ज्यादा स्वाच्छता बनी रहे किशोरी बालिकाओं दिदी लोगों को महवारी स्वाक्षता को लेकर अवर्नेस प्रोग्राम दे रहे हैं जिसके माध्याम से अभी तक हम लोगों ने दो हजार जो किशोरी बालिकाओं हैं प्लस इसमें डेढ़ाचार जो हैं हमारी दिदी हैं गाव में उनको अवर्नेस हम लोगों ने यहाँ पे दिया है वहीं जिद्वार में नोवों को द्वारा 165 आंगनबाडी को मौडल आंगनबाडी बनाने के लिए प्रोजेक्ट आंगन का क्रियानवन किया जा रहा है स्वस्त मातरत्व अभ्यान के अंतरगत धात्री महिलाओं को बहतर जांच सुविधाएं आंगनबाडी के माध्यम से प्रदान की जा रही है साक्षर भारत ही विक्सित भारत होगा ग्रामीन बच्चों को साक्षर बनाकर उनके भविश्य का बहतर निर्मान करने के लिए नोगों कोने कई कारे किये हैं कोई बच्चा शिक्षा से वन्चित न रह जाए इसके लिए नोगों को ने शिक्षा में सुधार लाकर और बिल्डिकों के मरम्मत कर स्कूलों की तस्वीर बदल दी है सभी सेमिंट प्लांट के पास थिद्गाओं के स्कूल में बच्चों के उच्वल भविश्य के लिए स्मार्ट क्लासिस की सुविधाएं दी गई है आरसमेटा में 200 टेस्क किट और स्कूल बैक्स भी बाटे गए है जो नए बच्चे हैं वो जब सरकारी स्कूलों में पढ़ते हैं तो हमारी ये कोशिश होती है कि इस गाओं में रहते हुए अभी उन्हें एक एसी सिक्षा मिल पाए कि वो जब शहरों में रोजगार के लिए जाएं तो किसी प्राइवेट इसकूल से पढ़े हुए बच्चों से कहीं भी वो कम ना हूँ सक्षम भारत के अंतरगत नोगों को ने ग्रामीन लोगों को अपने पैरों पर खड़ा करने का बीड़ा उठाया है युवाओं और महिलाओं को आत्निर्भर और सक्षम बनाने के लिए नए कौशल प्रदान करके आज इविका में सुधार करना साक्षर भारत के तहट संचालिद है इसलिए स्किल डवलक्मेंट्स को ध्यान में रखते हुए सोनाटी गाओं में टेली और MS आफिस की ट्रेनिंग दी जाती है वहीं चित्वार में प्रजेक्ट आकरती के तहत 400 से अधिक महिलाओं को प्रशिक्षित किया गया है आज आकरती का टर्नोवर 30 लाख तक पहुँच गया है वहीं मेजिया में महिलाओं को मश्रूम की खेती के माध्यम से वह उन्नत क्रशी की तकनीक के द्वारा उनके आये का सरवधन किया जा रहा है पेपर बैग मेकिंग वसिलाई की ट्रेनिंग के द्वारा आत्मे भर बनाया जा रहा है नोवोको को अपनी उत्कृष्ट CSR एक्टिविटीज के कारण फिक्खी द्वारा 2017 से 2020 तक लगातार तीन वर्षों में महिला सशक्तिकरण एवं शिक्षा के केंद्र में समानित किया गया है समाज का विकास और सारे सामाजिक उत्तरदाइटों को पूरा करते हुए ग्रामीन लोगों के जीवन शैली में सुधार लाकर लोगों को एक उच्वल भविश्च देने की जिम्मेदारी नोवो को विस्टा बहुत बहतरीन तरीके से निभाते आ रहा है जन कल्यान के कारे करते हुए नोवो को विस्टा भारत में अपनी पहचान मना कर पक्की लगन के साथ अपने सारे कारे सपलता पूरवक करते चले आ रहा है झाल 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 है